भारतीय जनता पार्टी के कोटे से जो 7 लोग Rajya Sabha के सदस्य होने जा रहे हैं उसमें संगीता बलवंत जी भी है। संगीता बलवंत का परिचय छोटा सा है कि आप पहले सरकार में मंत्री भी रही हैं, पार्टी ने बड़ा भरोसा जताया है।
जी, आपके चैनल के माध्यम से मैं भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व को धन्यवाद देना चाहती हूं कि आज 7 प्रत्याशियों में से 2 मातृशक्ति का चयन किया गया और इस मातृशक्ति में भी एक पिछड़े समाज को चयनित किया गया। मैं बिंद समाज से हूं और आज़ादी के बाद प्रथम बार उच्च सदन में बिंद समाज को यदि किसी ने भेजने का कार्य किया है तो वो भारतीय जनता पार्टी ने किया है। इसके लिए बिंद, निषाद, केवट, कश्यप, लोधी, कहार, ये हमारा पूरा बैकवर्ड समाज जो है भारतीय जनता पार्टी का आभार व्यक्त करता है।
संगीता जी, गाजीपुर जहां से आप आते हैं, जैसे कि आपने जिक्र भी किया, बड़ा चैलेंज है भारतीय जनता पार्टी के लिए, क्या असर होगा पूर्वांचल में?
देखिए, गाजीपुर और पूर्वांचल ये पूरी तरह से आने वाले 2024 के चुनाव में भाजपा मय होने वाला है। पूरे उत्तर प्रदेश की जो 80 सीटें हैं इस बार कोई भी खाली नहीं रहेंगी। पिछली बार दुर्भाग्यवश हम लोग गाजीपुर की सीट अपनी झोली में नहीं ले सके, लेकिन इस बार हम लोग पूर्ण बहुमत के साथ गाजीपुर में भारतीय जनता पार्टी का डंका बजाने वाले हैं।
क्या माना जाए अब विकास की रफ्तार जो गाजीपुर में रुकी थी, विगत कई सालों कई लोगों ने कहा कि वहाँ जो विकास की रफ्तार है 2019 का जो परिणाम है उसके बाद थम सी गई, कारण साफ था तो वहाँ अपोजिशन के नेता चुनाव जीते थे। क्या माना जाए कि Rajya Sabha में बनी है गाजीपुर की आवाज़ मजबूती से आप उठाएंगी?
जी बिल्कुल, हम लोग तो एक माध्यम खोजते हैं कुछ भी कार्य करने के लिए। मेरा पिछला कार्यकाल भी ऐसा था कि मैंने अपना 100% गाजीपुर की जनता को दिया। कुछ महीने मैं मंत्रालय में भी रही, उसमें भी मैंने अपने गाजीपुर जनपद के लिए बहुत कुछ किया और आज जब Rajya Sabha के माध्यम से मुझे मौका मिल रहा है तो मैं अपना 100% अपने जनपद को समर्पित करूंगी।
हमारे साथ संगीता बलवंत है जो बिंद निषाद समुदाय से आती थी। उन्होंने साफ कहा कि जिस समाज से मैं आती हूँ उसको पार्टी ने सम्मान दिया। मतलब साफ है कि जिन नामों का घोषणा पार्टी ने किया है, जो लोग Rajya Sabha बन रहे, इसमें क्षेत्रीय और जाति संतुलन का ध्यान रखा गया है और इसका कहीं ना कहीं फायदा 2024 के loksabha chunav में बीजेपी को मिलेगा। सहयोगी शहनवाज खान के साथ रजनीश पांडे, Bharat Express, लखनऊ।